हेलो एवरीवन, वेलकम तो दुछ चैनल एक रिकल्चरल स्टेडीज, मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज इस वीडियो के दवरान हम सॉइल साइंस सब्जेक्ट के कोर्स टाइटल Fundamentals of Soil Science में, जो हमारा टॉपिक चल रहा था, वीडियो और केमिकल वीडियो के बारे में अच्छे से बताया ही है तो आज इस वीडियो के दवरान हम बारे में बात करेंगे ऐसे पिछले वीडियो के अंदर मैंने आपको कुछ हिंट तो देही दिया था कि वायलोजिकल वीडियो क्या है तो उसके बारे में आज थोड़ डीटेल से हम बात करेंगे और साथ में हम ये भी जानेंगे कि Stability Sequence of Minerals क्या है Stability Sequence का क्या मतलब हुआ कि जो भी अलग अलग हम देखते हैं Minerals है Quards है, Micah है जो हमने पिछली वीडियो के अंदर कही न कहीं पड़े है Silicate Minerals हो चाहिए फिर वो Non-Silicate Minerals हो उनके बारे में हमने इच्छे से बात करी है तो उनके अंदर हम देखते हैं Withering का एक Particular Sequence होता है कुछ Minerals ऐसे हैं जो Withering के लिए बहुत ज़्यादा Resistance Create करते हैं के लिए बहुत ज़्यादा Resistive होते हैं मतलब उनकी Withering आसानी से नहीं होती कुछ ऐसे होते हैं जिनकी Withering बहुत आसानी से हो जाती है तो उनका एक Particular Sequence है तो उस Sequence के बारे में आज हम बात करेंगे और साथ में हम ये भी जानेंगे कि Withering Index क्या है Withering Index क्या होता है और साथ में हम देखेंगे कि कुछ जो Important Minerals है उनका Withering Index क्या है ये Topic भी अपने आप में बहुत Important है क्योंकि ICR Examination के अंदर हम देखते हैं तो अगर इन तीन Topics को और हम अगर Study कर लेंगे तो मेरे क्याल से ये जो Withering of Rocks and Minerals जो Complete Topic है वो पुरा समाप्त हो जाएगा क्योंकि अब इससे रिलेटेट जो भी बाते थी फिजिकल वीदरिंग, कैमिकल वीदरिंग, बायलोजिकल वीदरिंग और साथ में बचे वे ये कुछ पॉइंट, तो इन्हें में हम अच्छे से डिसकस कर रहे हैं तो मैं आपको इस बाहने यही बताना चाहरा हूँ कि ISER examination, चाहे वो Pre-PG examinations हो उनके लिए इस तरह के वीदियोस important हो सकते हैं तो अगर आपके कोई known में जिनको आप जानते हैं जो आई CR examination, जे आफ के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो उनके साथ ये वीडियो आप शेर कर सकते हैं साथ ही मैं आपको फिर से बतारा चाहूँगा कि Fundamentals of Soil Science के ही पिछले वीडियोस जो हैं अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनके लिंक उपर आई बटन के साथ नीचे description box में available हैं अब चाहें तो उन्हें देख सकते हैं तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये biological weavering क्या होती है तो हम देखते हैं It includes the effect of plants, men and animals and microorganisms तो इसके अंदर किसका effect आता है तो हम देखते हैं plants का और man, animal का man यानि हम, मतलब हम मतलब इनसान और साथ में animals और साथ में microorganism का effect देखा जाता है effect देखा जाता है मतलब weavering तो अभी भी हम कह रहे हैं या तो chemical है या physical ही है लेकिन यहां बस एक agent जुड़ चुका है एक living organism जुड़ चुका है तो इसे हम क्या कह देते हैं biological withering कह देते हैं biological withering अलग से कुछ नहीं है chemical और या तो chemical withering है या physical withering ही है लेकिन उनके अंदर ही करने वाला कौन बंदा है तो हम देख रहे हैं कोई living organism है जिसको हम कह रहे हैं या तो वो plant है या man या animal है या फिर वो microorganism है तो इस वज़े से हम उन्हीं physical और chemical withering को ही नया नाम देते हैं क्या biological withering तो अब हम देखते हैं कि plants का क्या role है तो plants का क्या effect होता है plants play important role in soil crumbling soil को तोड़ सकते हैं plants soil को कैसे तोड़ सकते हैं roots exert pressure up to 10.58 kg per cm2 या रूट्स के अंदर roots जब हम देखते हैं rocks के अंदर अगर कहीं दरार वगेरा है cracks वगेरा है तो उसके अंदर जब develop होंगी तो वो कही ना कहीं उसके अंदर कितना ज़्यादा pressure create कर सकती है तो हम देख रहे हैं 10.58 kg per cm2 तक का pressure create कर सकती है अब pressure create करेंगी तो ultimately rocks जो है वो break हो सकती है उसका disintegration हो सकता है उसकी physical withering हो सकती है तो कहने का मतलब यह हुआ physical withering जो है plants करवा सकते है plants का होना जो है rocks के उपर withering करवा सकता है physical withering करवा सकता है और साथ में हम देखते है man or animal man इनसान क्या कर रहा है तो हम भी जानते हैं कि construction of roads सडके बना रहे हैं हम buildings बना रहे हैं साथ में dams वगरा बड़ी-बड़ी चीज़े बना रहे हैं तो यह जब बड़ी-बड़ structures बनते हैं तो of course चटाने काटने पड़ती है तो यानि हम देख सकते हैं उसका भी disintegration इनसान कर रहा है rocks का disintegration यानि उसकी physical withering कर रहा है इनसान और साथ में हम देख रहे है earthworm और ant earthworm और ant आप जानते हों कि soil के अंदर क्या करते हैं यह mix up करते हैं plant and animal residue को into soil soil के residue के साथ soil को अलग-अलग उसकी residue जो है वो प्लांट की हों चाए वो अनिमल की हों उनके साथ उसे mix करते हैं यह लोग कौन? earthworm और ant साथ में आप भी जानते होंगे कुछ ना कुछ यह carbonic acids बगरा भी छोड़ते हैं जिससे हम देखते हैं कि अल्टिमेटली जो है soil structure जो है वो कही ना कहीं हमस में create होना लगेगा तो हमस बगरा के अंदर जैसी conditions create होंगी तो अल्टिमेटली आप भी जानते हैं कि उससे chemical weathering बढ़ सकती है तो chemical weathering जो है वो rocks की animals के वज़ा से हो सकती है रोडेंट्स वगेरा जो होते हैं जो जमीन को खोद देते हैं वो अल्टिमेटली गही नगहीं एक्सपोस कर सकते हैं physical weathering या chemical weathering के लिए किसी particular rock को तो कहने का मतलब यह animals के अंदर earthworm, ant, rodents वगेरा आप याद रख सकते हैं rodents मतलब आप जानते हैं चुवे वगेरा जिसको हम कह देते हैं बिल बनाने वाले लोग होते हैं और साथ में हम देखते हैं microorganisms microorganisms के अंदर तो कौन लोग famous है bacteria, हम देखते हैं fungi या actinomycetes, algae तो यह लोग जो है microorganisms जिसको हम कह रहे हैं वो क्या करते हैं producing carbon dioxide and organic acids यह respiration करते हैं तो ultimately carbon dioxide निकालते हैं carbon dioxide, organic acids इसकी वज़े से chemical withering को है वो escalate होती है उसको बढ़ावा मिलता है तो कहने का मतलब यह हुआ microorganism भी अपने आप में withering का agent हो सकते हैं तो microorganism की विज़े बात आती है आप वैसे तो plant के अंदर लिखा जाता है कि like in word को भी आप याद रखते है like in बहुत famous question रहा है आपने भी जब भी सुना होगा like in को बहुत like in मतलब आप भी चानते हैं symbiotic relation होता है fungus और algae की बीच का fungus और algae की बीच का symbiotic और हम देख रहे हैं कईने कई जो combination है एक तरह है तो वो जो inka relation है like in वो rocks के ओपर जब होता है तो वो भी कईने कई acids वगरा secret करता है तो उससे भी उसकी वीधरिंग होती है तो ये like in को भी आप वीधरिंग के अंदर याद रखें biological वीधरिंग के अंदर आप याद रखें तो इस तरह से हमने कुछ बाते जानी biological वीधरिंग के बारे में तो चलिए इस वीडियो के सबसे important point के बारे में बात करते हैं जो कि है stability sequence stability sequence of what? of different minerals कि अलगले minerals का अगर stability का हम sequence देखें तो सबसे ज्यादा stable कौन होगा जिसकी वीधरिंग सबसे कम होती हो हाण जिसकी वीधरिंग सबसे कम होती हो तो इसका मतलब वो वीधरिंग के लिए सबसे ज्यादा resistive है मतलब एक तरह से resistance create कर सकता है तो सबसे ज्यादा resistance जो है आप भी जानते हैं कि quads में होता है quads जो है most resistant mineral है towards तो जो बाकी मिनरल्स हैं उसको एक सिंप्लिफाइड फॉर्म के अंदर एक सिक्वेंस में क्रेट हिया गया है यहां पर इससे पहले एक लाइन पढ़ लेते हैं हम कि तो भीद्रिंग ऑफ कॉमन प्राइमरी मिनरल इस इलस्ट्रेटीड बाय स्टेबिटी सीरीज नाम से इसको अगर हम इल्यस्ट्रेट करें तो किस ने सबसे पहले प्रपोस्ट किया गया था तो वे सब्सके मिया था याद रखें तो उसका एक सिंप्लिफाइड फॉर्मिट यहां लिखा गया है कि वह सब से दादा resistant जो है वो है quads उससे कम है musco white musco white bio tight अपने पढ़े हैं mica के अंदर अगर आपने बिछले वीडियो देखे हैं तो musco white white color का माइका होता है जबकि bio tight black color का माइका होता है तो फिर यह एक तरह का माइका हो गया मतलब जो phylo silicate में पढ़ा था हमने quads किसमें पढ़ा था tecto silicate में पढ़ा था हां तो यह quads से कम resistant है माइका मतलब जो musco white और musco white से कम felspar है felspar से कम जो है resistant वो है bio tight bio tight से कम resistance horn blend है horn blend से कम है calcite calcite से कम है olivine olive नहीं है यह olivine है n e था है अब है e n e olivine और साथ में zipsum सबसे कम resistant है मतलब सबसे एक तरह सकते हैं वीदरिंग असानी से किसकी हो सकती है तो sequence के साब से zipsum की हो सकती है okay तो यह sequence कई बार examinations में बूचा जाता है तो यह sequence को आप याद रखेंगे तो मैंने जैसे कि बताया कि यह को एक simplified form बता रखें ताकि हम उसे असाने से याद कर सकें लेकिन आप ध्यान रखेंगे जो वास्तों में stability series है उसको अच्छे से आप जैसे कोई वडिया किताब के अंदर देखेंगे तब आपको वहां दो columns की रूप में उसको आप study कर सकेंगे आपकी screen के उपर मेरी कोशिश आए कि आपके पास यह available हो जाए stability series जिसमें आप देख सकते हैं कि जो left hand side में सबसे उपर-उपर है वो है olivine लिखा है तो olivine जो है वो सबसे जादा क्या है कम resistance क्रेट कर रखता है अब जो olivine हो गया उसके बाद नीचे क्या लिखा गया है उसके अंदर हम देखेंगे कि amphibials या pyroxines है तो pyroxines है फिर amphibials है और साथ में बायोटाइट को लिखा गया है तो कहने का मतलब यह हुआ कि वहाँ आप देख सकते हैं olivine जो है वो nezo silicate है देखो मैं यह मान के चल रहा हूँ कि आपने पिछले वीडियो जो है देखे है क्या पिछली वीडियो में मैं आ वहने चार के चार oxygen tetrahydra में पकड़के बैठा है तो उसके अंदर नैजो silicate कहते हैं उसे structure को हम वहीं उसके बाद अब जो देखेंगे pyroxines और साथ में amphibials तो वह आइनो silicate है और नीचे आप देखेंगे तो उसके अंदर सबसे नीचे आपको बायोटाइट मिल जाएगा जो कि माइका है माइका मतलब phylo silicate फाइला silicate यह है शीट silicate जने हमने कहा राजेस को हैना तो कहने का मतलब यह होगा कि वो left hand side में लिखा गया है अब जो right hand side के अंदर जो पूरा column दिया गया है वो felspar का है felspar आप भी जानते होंगे कि जितने भी minerals हैं उसमें सबसे ज़् आर्थ क्रस्पे फelspar हैं तो यह जो felspar हैं वो कोई एक mineral नहीं है वो बहुत सारे minerals है उसमें अगर वो calcium का felspar है तो से हम albite खह देते हैं जबकि अगर sodium का है तो इससे albite खह देते हैं potassium का है तो क्या कह देते हैं orthokles कह देते हैं तो उस series में आप देख पा रहे होंगे कि इसके नीचे नीचे किया लिखा है उसमें पोटाश-धास मातलब वह क्या है वह और्तोक्लेस जो है उसके बाद एपस कंटिन करना चाहरा हूं अपको आपकोरस उपक today और है कि यह तो बस एक याद करने के लिए sequence है, बाकि जो main हकीकत में series है वो तो और भी बड़ी हो सकती है, लेकिन उसमें जो हम stability series नाम से बढ़ते हैं, जो world each की है उसको वो उस तरह से दिखाया जाता है जो मेरी कोशिश रही कि आपको इस screen के ओपर समझ भी आया होगा, है ना तो अब next जो है point उसके अंदर हम वीदरिंग इंडेक्स के बारे में और बात करेंगे जो कि अपने आप में भी बहुत ज़्यादा important topic है लेकिन उससे भी again मैं आपको कहूं important कोई है, तो वो यही topic है stability series को तो आप उसको जरूर अच्छे से याद रखें तो चलिए अब हम बात करते हैं वीदरिंग इंडेक्स के बारे में तो वीदरिंग इंडेक्स होता क्या है तो पहले देखिए, होता क्या है इससे पहले एक important चीज़ देखिए, कि यह given by मतलब दिया किसने था दिया किसने था, तो Jackson ने 1964 में दिया था यह modern point है, आप इसे याद रखेंगे Jackson ने, गोल्डिच ने क्या दिया था सीरीज दी थी जबकि यह इन्होंने इंडेक्स दिया है तो इसे याद रखेंगे आप और हम देख रहे हैं कि वीदरिंग इंडेक्स, डवलु आई मतलब वीदरिंग इंडेक्स, में हल्प दी में हल्प तू एरे दी क्ले साइस मिनरल्स एरे मतलब एरे मतलब एरे वापरे वाला एरे नहीं एरे मिन्स मतलब वो एक display एक तरा का या arrangement जो आपको दिखाया गया है स्क्रीन पे मेरी कोशिश है कि जो वीदरिंग इंडेक्स कम्प्लीट जो भी लिस्ट है वो आपके सामने अवेलबल हो चाहिए ताकि आप उसे रीड कर सकें हाना तो वो कम्प्लीट एक तरह का अर्रेंजमेंट जो आपको रिप्रजेंट किया गया है वो हमें help कर सकता है में help to array the clay-sized minerals को भी हम study कर सकें कि उनकी वीदरिंग कैसे होती है या कितने हो नहीं हो पाती है या resistance किसमें है वीदरिंग के लिए अकॉर्डिंग तो वीदरिंग सीक्वेंस के रूप में उसे study कर सकेंगे क्याने का मतलब यह हुआ अभी तक जो हमने पिछे पड़े उसके अंदर secondary minerals नहीं थे आपने ध्यान दिया हो तो primary minerals ही थे main बड़े-बड़े अब वो secondary minerals या clay minerals इने हम कहा देते हैं तो वर्मिकुलाइट, मौन्ट पॉनलनाइट पिछली वीडियो अगर आपने देखे हैं तो उसमें 2 ratio 1, 1 ratio 1, 1 ratio 2, 1 इस तरह से हमने जो 1 ratio 1, 1 ratio 2 और ऐसे करते हैं जो हमने वो पड़े हैं अलग-लग types of clay minerals पड़े हैं तो उनको भी अगर हम वीडियो के sequence के अंदर देखें तो वो आपके सामने एक अवेलिबल है चार्ट तो उससे आप study कर सकते हैं तो देखो आप जब उस चार्ट को study करेंगे तो आपको समझाएगा कि केवलिबल नाइट का ICR examination में पिछले साल गोशन पूछा गया था कि उसका वीडियो इंडेक्स क्या होता है पिछले साल हो सकता है आप ये वीडियो तीन साल बात द इंडेक्स क्या है तो आप समझ रहें चार्ट में देख कि आप सकते हैं कि वह 10 है तो वह पुछा गया था सिंप्ली तो उसका वीडियो इंडेक्स इतना ज्यादा है तो इसका मतलब वह भी क्या होता है most resistant हो गया एक तरह से लेकिन किसमें most resistant हो गया तो वह फाइलो कहा देते हैं ना एक तरह का शीट सिलिकेट जिने हम कहा दे तो उसके अंदर क्या हो गया मुस्ट जो वन रिशू वन टाइब का हमने बड़ा भी था उसके बारे में जिसके एक्सपेंडिंग नहीं होती है पिछले वीडियो देखें तो आपने या फिर आपको अल्रेडी इन स्वैलिंग देखी जाती है पानी उसमें अब्जार करके वह फूल जाता है मुझा एक तरह से स्वैलिंग हो जाती है उसमें हमने पहले अच्छे से बात कर रखी है इन सब चीजों के बारे में तो अगर आपने अगें मैं कह रहा हूं पिछली वीडियो नहीं देखें तो आपने जरूर देख लें क्योंकि सारी चीजा आपस में connected है आप अगर पिछे वारी चीजों को अच्छे से ग्रैप करते आएंगे तो आगे चीजे आपको याद करना बड़ी आसान हो जाएंगी तो उसमें आप देखेंगे अभी इस चार्ट को आप अबसर्व करेंगे त यह important है याद रखें है वर्मिकुलाइट और मॉन्टमोरिल नाइट वर्मिकुलाइट क्या थे लिमिटेट एक्समेंडिंग थे एक्समेंडिंग तो होती है लेकिन ज्यादा नहीं हो पाती है हमने पिछे वीडियो में अच्छे से बात करी है और केवल नाइट क्या है जिस ताकि examination में से कोई भी पूछ लिया जाए तो आप उसे answer कर सकें है ना तो मैं बार बार आपको यह बोल रहा हूं कि पिछले वीडियो पिछले वीडियो तो आप नाराज ना हो या irritate ना हो क्यों क्योंकि मैं इसी लिए कह रहा हूं क्योंकि इसीजिया आपस में related है तो आप उसे download करके आराम से पढ़ भी सकें साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा कि fundamentals of soil science के ही हमने और भी जो topics हैं उन्हीं पिछले वीडियो में cover कर लिया है अगर इनके इस आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो उनके link उपर आई बटन के साथ नीचे description box में available हैं आप चाहें तो नहीं देख सकते हैं साथ ही मैं आपसे request करूंगा कि अगर आपके लिए वीडियो helpful हो और आपको पता हो कि और भी कोई इनसान जो ICAR या कोई भी pre-PG examinations की preparation कर रहा हो specifically अगर उसे soil science के अंदर subjects वगेर soil science subject पे वीडियो चाहिए हो lecture videos तो आप उस इस वीडियो को और साथ में इस तरह के जो fundamentals of soil science की videos हैं उन्हें उस इनसान को share कर सकते हैं ताकि इस चैनल को support मिले ही साथ-साथ में उस इनसान की भी help हो सके कि अच्छी से preparation कर सके और साथ में मैं क्या हूंगा कि आप इस वीडियो को like जूरूर करें क्योंकि इस वीडियो को like करने से इस चैनल को support तो मि comment करता रहेगा तो इस चैनल से आप और अच्छी से जोड़ सकते हैं at last आपको यह बात भी बिदा दूं कि अगर आप जन्रल अग्रिकल्चर की knowledge और question analysis में इंटरस्ट रखते हैं तो आप हम इंस्टेग्राम पर follow कर सकते हैं वहां मैं regular post के जरिए जन्रल अग्रिकल्चर की क करता हैं मैं!